असलाम लेकम आज आज अमारा जो टॉपिक है डिजिटियो लॉटि डिजाइन का वहाँ पास्टेंड़ फॉर्म ऑफ बूली अलजबरा का बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है बूली जबरा का इसको कैनोनिकल फॉर्म ऑफ बूली अलजबरा क्या है इसको कैनोनिकल फॉर्म ऑफ बूली अलजबरा के अंदर वह हम दो तरह से हम लिखते हैं यह दो तरह से एक्सप्रेशन जू है वह हम राइप राइड डाउं करते हैं जैसे के साम अफ प्रोड़क्ट सोब फॉर्म है ज इसमें बिसिकली क्या है, when two or more product terms are summed by boolean addition, जोग फॉर्म में हम expression को कैसे लिखेंगे, जब two or more product terms, बिसिकली जो भी हम expression लिख रहे हैं, बिसमें इसमें इसमें और कार्ट terms, ठीक है, अब जैसे इसमें प्रोड़क्ट टर्म क्या जिकर किया है, प्रोड़क्ट टर्म, यह हमार आपस एक variable है A और B, यह दोनों आपस में product होते हैं, बंकि apply होते हैं, ठीक है, जो dot operator के साथ जो भी variables आपस में operation हो रहा होता है, उनको basically हम product terms कहते हो, ठीक है, उनको हम summed up कर रहे हैं, यह हम add कर रहे हैं, by boolean addition, plus के साथ, जिसको plus, ठीक है, और BC, यह product term है, यहीं कि means के बिख two or more product terms, यहीं भी product terms है, BC, यहीं भी product terms है, इनको हम क्या कर रहे हैं, add कर रहे हैं, summed by boolean addition, यह हम boolean addition जो add, इसके उपर operation जो है, वो apply कर रहे हैं, तो हमें resultant expression जो मिलेगा, उस expression को हम क्या कहेंगे, sum of product terms कहेंगे, जैसे कि AD plus BC, this is, is in so true, ठीक है, इसी तरह से एक और example है, आपके सामने हैं, देखें, ABC, यहीं variables हैं, आपके पास boolean variables हैं, और इसके साथ expression एक और है, CDE, ठीक है, इसको भी हम sum कर रहे हैं, और इसी तरह से B bar, C, D bar, और यह तीन product terms हैं, ठीक है, तीन product terms हैं, जिनको हम boolean addition कर रहे हैं, that is, card sum of product form, ठीक है, इसी तरह से एक और इसमें आपको example नज़रा रही है, A bar, B bar, ठीक है, plus A bar, BC, bar, plus AC, तो यह भी हमारे पास जो form नज़रा रही है, कि जिसमें आपको तीन product terms आपको मिल रहे हैं, और उनको हम क्या कर रहे हैं, boolean addition कर रहे हैं, इसको हम कहेंगे sum of product, यह यह तो ह sum, ठीक है, all यह हो गया product, यनि कि जो variables आपस में product हो रहे हैं, उनको हम sum कर रहे हैं, that form is card sum of product form, ठीक है, इसको हम canonical forms भी कहेंगे, ठीक है, इसी तरह से यह बात ग्रेर होगी होगी आपको, कि score form में expression हम कैसे लिखेंगे, जिसमें हम देखें, हम plus, यह जो operation apply कर रहे हैं, वो हम क terms पे कर रहे हैं, यह जो dot अपरेकर से जैसे कि a dot, amr dot, b dot, bar, यह basically क्या है, यह product term है, और यह भी product term है, इसको हम क्या कर रहे हैं, हम boolean addition कर रहे हैं, तो इस लिए basically इस expression को हम जो लिखेंगे इस तरीके से, इसको हम क्या कहेंगे, basically sum of product term है, इसी तरह से एक और point आपको रज़ जो भी होगा, उसकी domain की, simple बात है, कि जो भी number of variables इस्तमाल हो रहे होगे, वो ही उस expression की domain के लाएगे, जैसे कि domain is the set of variables, set of variables जो हम use कर रहे हैं, contain in expression is either complemented or uncomplimented, means कि जैसे कि example आपको साब नजर आ लिए है, कि जो भी expression होगा, बस ए बार भी complemented भी हो सकता है, uncomplimented भी हो सकता है, plus A, B, R, C, इसकी domain क्या होगी, इसमें कितने number of variables इस्तमाल हो रहे हैं, ती number of variables इसकी क्या कहलाएगी, A, B, C, this is the domain of this expression, इसे तासरे ये expression आपको रज़र आ रहा है, इसके expression में कि कितने number of variables हैं, A, B, C, D, E, यनिक इसके आपके सामने जो है इसकी domain हो जाएगी, इसकी domain हो जाएगी, इसकी domain हो जाएगी, अब इसके बाद हमने क्या करेंगे, ये तो आपको clear हो गया कि soap form क्या होगी, इसकी another represent form भी है, product of sum, वो हम next अगरी वीडियो में आपको explain करूँगा, अब इसको implement कैसे करना है आप, implementing soap expression, ये निक को भी है, जो soap expression है, जैसे की आपके सामने नजर आ रहा है, इसको हमने implement कैसी करना है, apply कैसी करना है, इसको heart in the form of hardware, ये गेट्स की शकल में किस तरह से implement करना है, तो अगर आप, for example, हमारे पास क्या है, कि इस तरह सी इसका द्रिकर्ट क्या है, कि implemented simply required, ये निकिए आपने जब implementation करनी है, in expressions को, in the form of gates, तो सबसे पहले देखने हैं कि हमने क्या करना है, तो कि sum of product है, आपके sum को हम basically और से represent करेंगे, तो or in the outputs of two or more and gates, ठीक है, ये आप basically यहां देखने हैं कि a, b, ये दोनों आपस में जो product terms है, आपस में आपस में पता है क्या होरे है, और सा operation apply हो रहा है, and operation apply हो रहा है, और और क्या कर रहे है, operation इन दोनों product term पे, और का operation apply हो रहा है, और in हो रहा है, तो basically वही है कि हम इनको end gates से implement करेंगे, और दोनों को हम देखने किसके साथ पर operation perform करना है, दोनों को sum कैसे करना है, तो फिर उसके लिए कि हम क्या use करेंगे, और gate use करेंगे, तो बिल्कुल इसे तरह और in the output of two or more end gates, देखें, एक से ज़्यादा gates होंगें, जितने भी आप variables को use हरें, और जितने भी product हम इस तरह ही हमने end gates use करने है, ठीक है, यह बिल्कुल उससे different है, जो हम logic gates हमने topic पढ़ा था, उससे बिल्कुल different है, कि आपने यह नहीं देखना, कि हमने basically implement में जो है, सिरफ यह नहीं देखना कि एक तीन variables हैं, तो तीन ही आपने वो variable use करने हैं, हमने basically पूरा का पूरा expression जो है, gates की शकल में implement करना है, आप एक दूसरी ती, दूसरा बद प्रोड़क्टर जो हो गया, उसको हमने produce कि से करना है, add gate से, add operation से हमने implement करना है, आप इसको क्या करेंगे, the sum of two for more product term is produced by a more operation, यह इसकी implementation हो कि जैसे कि आपके साफ एक example नजर आ रही है, a, b plus b, c, d plus a, c, ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे, इसको implement कैसे किया, a, b, की पहला expression हो क्या, क्योंकि यह product हो रहा है, इसको हमने जारी बाद dot operator है, dot operator को आप basically and simple present करते हैं, तो जिस दूसरा बी, c c, d, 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 d गेड, क्या करना है, बस implementing just oring the output, आपने outputs को or कर देना है, ठीक है, और जो inputs होगी उनको and कर देना है, यह है कि sum of product में and operation को के बाद oring output में ले किया आना है, और output होगी, ठीक है, तो बिलकुर इसी तरह से आपने implement करना है, अगले lecture में, अगली वीडियो में मैं आपको इससे कोई भी boolean expression को valid expression कैसे बनाना है, और implement और इसके बाद इस कोई भी boolean expression को तो उसको कैसे आगे solve करना है, तो इंशादा वो हम next video में, जो है, आपको मैं explain करूंगा, मेजीद है, आपको इतना सा आज topic जो है, जो हमने start किया some more product का, आपको अपर समय जाएगा हो, thank you very much.